हेलो एन वेल्कम काईज वेरी वेरी वार्म वेलकम एव्रीवान आप सबका तहे दिल से सवागत है हमारे आज के डेली करंटरफेस एक्सप्लेइन में पर आज की तारीक है 1st of September दोस्तों आज कई बड़ी-बड़ी खबरें हैं कई खबरों पर हमारा फोकस रहेगा वैसे जब हम News Media Outlets की बात माने तो उनका मानना है कि One Nation, One Election इस पर चर्चा हो सकती है साती साथ कई और मुद्ध जैसे कि UCC पर तार्टी उनिफॉर्म सिविल कोड उस पर भी बातचित हो सकती है लेकिन अगयन वह सारी खबरें फ्यूचर करंटरफेस हैं उनको अभी हम इस करंटरफेस सेशन में आपके साथ टेक अप नहीं करेंगे अभी हम बात करेंगे कई ऐसे मुद्धे पे जो आज के लिए इंप है जले स्वागत करता है मेरा नाम कुषपांडे और आप देख रहे हैं एक्सप्रेंड और एक्सप्रेंड बाय कुषपांडे सबसे पहले आते हैं हमारे होमवर्क पे कल हमने आपसे पार्च कुछिंस पूछे थे Q1 था कौन सा देश है जो होस्ट करेंगा Asian Games तो उसका आंसर जो अपने दिया वो सही आंसर दिया था and that is China Second सवाल था कौन सा कंट्री है जो होस्ट करेंगा CCAT 2023 को एक different exercise है उसका आंसर Singapore है 14 अगुस्ट को already exercise आपकी start हो चुकी है फिर सवाल था what is the name of the new scheme launched by the government or will be launched by the government to augment city bus operations by operating 10,000 e-buses on public private partnership model उसका आंसर है PME Bus Seva फिर सवाल था कौन सा देश है जो होस्ट international conference on preserving information integrity and public trust in elections उसका आंसर आपकर दजील रहे है और आखरी सवाल था वो पहले भारतिये कौन है विशनातन आनंद के बाद जो पहुचे है वर्ल कप के finals में since 2002 इसका आंसर आपका प्रगा नंदा दोस्तों जो है वो आपका रहेगा तो इस सारे answers है इनमें अगर मैं अगर और बताना चाहूं आपको तो Singapore को लेकर जैसे मैंने कल बताया था एक exception किया है union government ने यहां पर जो एक condition थी कि 1200 dollar per ton जो एक figure आया था जिस figure पे नीचे अगर per turn हम बासवतिराइस सेल करेंगे एक्सपोर्ट करेंगे तो अलाव नहीं किया जग इनके लिए वो अलाव किया गया है साती में Chinese के जो प्रेजिडेंट है जी जिन्पिंग according to a lot of social media and reports वो इंडिया G20 summit में नहीं आएंगे उसका reason हो सकता है जाय से बात है चाइना ने एक map जारी किया था जिसका opposition इंडिया के अलावा उन सारे दिशों ने किया था जो उस particular map के अंदर जिनकी territory को चाइना ने अपना माना था फिर बात करें हम ब्रजील का तो जो अगला G20 है जो अगला B20 है Business 20 summit वो आपका ब्रजील में G20 भी ब्रजील में होने वाला उस वजह से न्यूज में है और प्रगानन्दा न्यूज में इस तरी है बिकॉस दुनिया का पहला Rapid Chess Championship अभी हुआ है जर्मनी में Düsseldorf में जहां पर WR टीम ने जीता है उस टीम के एक मेंबर है आपके प्रगानन्दा उस वजह से भी ये न्यूज में बने हुए है अब आते हैं हमारे आज के questions पे पहला question आपके सामने है कौनसा वो country है जो बना है दुनिया का पहला country जिसने एक 7-minute cancer treatment jab launch किया है तो उसका answer है option A that is England बाकी options की बात करें तो ABIA address जो है उसको cancel किया उसको allow नहीं करेगा आपका France France ने कहा है कि ABIA address state run schools में आपका allow नहीं किया जाएगा फिर अगर ग्रीज की बात करें तो इंडिया और जो ग्रीज है उनके strategic रिष्टे आपके जो है वो अब बहतर होंगे और strategic partner के तौर पर इंडिया और ग्रीज जो है वो आपका काम करेंगे similarly Zimbabwee में फिर से बने है current president वहां के अगेर राष्टपती लेकिन उसमें twist आया है कि वहां का जो opposition है उसने इसके खिलाफ कहा है कि ये चुनाव गलत था और इस चुनाव की results को हम नहीं मानते हैं बाकि Australia की बात करें तो जैसे मैंने आपको बताया था कल October 14 date आपको पढ़नी पड़ेगी because ये वो date है अब Australia के अंदर referendum होगा कि जो aboriginals हैं जो वहां के निवासी natives हैं क्या उनको अधिकार मिलेगा policy में change करने का as part of constitution उसकी ख़बर पे Australia news में है फिर कौन सा देश है जो host करेंगा पहला Global India AI India Summit उसका कौन सा देश है जो इसको host करेगा तो उसका answer आपका India रहेगा जाहिर से बात है बागी options की बात करें तो Brazil की बात करेंगे because Brazil को B20 का तो अभी handover किया है आगे चलकर G20 का handover भी वो कर देगा फिर अगर हम बात करें New Zealand की तो मैंने पहले बताया civil mobility का या civil aviation का एक agreement इंडिया ने इनके साथ अभी हाल ही में दोस्तों जो है वो किया है इस वजह से New Zealand जो है वो फिलहाल आपका न्यूज में बना हुआ है क्या नाम है उस फाइनल स्टेल्थ फ्रिगेट प्रोजेक्ट 17 ए शिप का फूस फ्रिगेट का जिसको लॉंच किया जाएगा आज के दिन 1 सेप्टेंबर को ओन आद दे माजगाउं डॉक्स शिप्यार्स इमिटेड इन मूंबई नीलगीरी, महिंद्रगीरी, विंध्यागीरी, हिमगीरी या उद्यागीरी आंसर है उसका रहेगा महिंद्रगीरी सारे जो नाम है वो सातों में से एक आते है लेकि जो लास्ट है आपका वो महिंद्रगीरी है जो की एक माउंटेन पीक पे उडिसा के नाम पर ये बेस किया गया है भदरवा राजमा हाज बिन गिवन जी आई टाग फॉर विच फॉलूविंग स्टेट उसका आंसर ऑप्शन ए रहेगा जम्मू कश्मीर आपको बताना है और यह मैं होंवर्क में ने दिया भी था आपको बताना है कि कौन सा वो दूसरा आइटम है फूर्ट वहां पर एक रिन्यूबर एनरजी प्लांट जो है उससे बनाया जाएगा और इसके लिए एडी भी उससे जो है वह आपका सपोर्ट करेगा उस वजह से तमिल नाडू जो है फिलहाल आपका नियूज में बना हुआ है इसके लावा दोस्तों नाशनल नुट्रिशन वीक आ आज से लेकर 7th September 7th ये डेट थी जो आपकी वहां तक ही आपका चलेगा अगर हम बात करें nutrition की तो जो nutrition mission था जो सबसे पहले वह आपका जुन-जुनू राजस्थान में ही शुरू हुआ था इस वजह से राजस्थान भी फिलहाल आपका नियूज में है बाकी अगर हम बात क करें minor minor irrigation schemes का तो अभी हाल ही में उसका छटा senses आया था और उस particular senses में उत्तरप्रदेश number one rank पर आया था in terms of the maximum minor irrigation schemes in a state उसमे यूपी number one पर था गोवा shipyard limited ने हाल ही में किस देश के shipyard के साथ एक collaboration किया है tie up किया है for capacity building and construction of ships उसका आंसर रहेगा option C that is Kenya के साथ एक collaboration जो है उसको किया गया है अब आते हैं आज की बड़ी खबरों पर सबसे बड़ी खबर official बड़ी खबर जो examination oriented है examination focus करती है वो यह है कि according to the national statistical office जो की काम करता है under the ministry of statistics programming and implementation उस ministry को जिमा मिलता है इन numbers को quarterly basis पर half yearly या annual basis पर release करना so according to the NSO Indian economy जो यह इस साल का इस financial year का पहला quarter है उसमें grow करेगी at 7.8% which is as per the standard यह update GDP को लेकर NSO जो office है NSO जो है organization उसने पेश किया है officially India इसको मानता है अपना official GDP number तो पहले quarter में जो number है वो 7.8% पर दोस्तों आ रखा है ठीक है इसको अगर हम compare करें तो 6.1% था January to March 2023 में जो इससे पहले का quarter था और अगर हम compare करें पहले quarter 2022 थे इसके तो उस समय वो था आपका 13.1% का ठीक है तो उसके comparison में change है लेकिन obviously बात है हमें compare करना नहीं चाहिए because उस समय हम grow कर रहे थे rapid pace in fact जो उससे जो point of reference था वो आपका different था और यहां पर हम 7.8% के healthy rate पर दोस्तों जो है वो पहले quarter में grow कर रहे है which is a good enough number फिर second कबर है भारत के उपरास्टपती जगदीब धानकर उन्होंने मुलाकात की है विदेश मंत्री नौर मसेडोनिया के इनका नाम है बुयर ओस्मान न्यू डेली मुलाकात हुई है वैसे बहुत बड़ी कबर नहीं है लेकिन क्योंकि हम यहां पर countries की बात करते हैं और आपको मैंने commit किया है map study बताने का तो यह map study यह देख लेते हैं तो सबसे उपर सबसे बीच में आपका जो है वो नौर मसेडोनिया है मैंने कल भी आपको बताया था एक देश जो की एक landlock country है वैसे ही मसेडोनिया जो है वो भी आपका एक landlock country है जिसका capital जो है वो है आपका scopie और currency यहां की आपकी दिनार है similarly Albania की बात करें capital तिराना है currency आपकी लेक है ग्रीज की बात कर जिसके साथ इंडिया के strategic रिष्टे हो चुके है Athens capital है euro currency है और बुल्गारिया का Sophia capital है लेव currency है जबकी सर्विया जहांके मशूर किलाड़ी है नुवाग जोकोविक जो इस बार का US Open फिर सजीच सकते हैं अगर कार्लोस अलकारेज उनको हराना दे नहां पर euro है तो जो नॉट नॉट पसिडूनिया के जो foreign minister है उनके साथ मुलाकात की है भारत के उपराष्ट पती तीसरी खबर में कई सारे keywords है पहले खबर जालने थे खबर यह है कि भारत के केंद्रिय मंत्री बुपेंदयादर साहव उन्होंने start किये है chemotherapy services in 30 ESIC hospitals अब सबसे पहले chemotherapy किसले होती है chemotherapy आपकी cancer को लेकर होती है cancer अभी आपका news में क्यों है because England ने 7 minute का cancer treatment पेश किया है जहाँ पर जो drip आपका 30 minute साथ मिन लगता था वो drip आपका within 7 minutes आपका लग जाएगा उस वजह से chemotherapy आसान हो जाएगी England के अंदर दूसरा बात करें ESIC का ESIC का full form है Employee State Insurance Corporation 1952 में इसकी चुरवात हुई थी और basically यह support करती है organized labor को खास तोर पे किसी की salary अगर 15,000 से कम है जिसको अभी update आया है कि salary कौम 21,000 से कम बता दे उनको भी count करेंगे तो अगर उस amount से salary आपकी कम है तो ESIC card आप जारी करवा सकते हैं और जो EIC के registered hospitals हैं, clinics हैं वहाँ पर जाके आपका इलाज हो सकता है वहाँ पर इसका insurance जी जो है वह आपका provide कर सकता है तो chemotherapy services के लिए 30 additional ESIC hospitals को जो minister ने पुपेंद यादर उन्होंने अभी हाली में launch किया है खास थोर पर ये उनके लिए है जो लोग insurance अवेल नहीं कर सकते और एक organized sector में आपका काम करते हैं फिर ये बड़ी कबर है पिछले 2-3 दिनों से चल रही है इस कबर को लेकर एक बयान में दिखाऊंगा आपको और बयान जो है वो दिया है जैराम रमेश ने उन्होंने कहा कि the Modi government especially in the case of Man Rega और MG Narega जो की एक 100 days के work देने वाले scheme है and soon with pensions and other social welfare benefits has used its weapon as a weapon to exclude citizens from their guaranteed right जो उनका मौले का दिकार है जो उनके anti-rights है उनसे उनको remove किया है और experiments with technology के उनके एक action की वज़े से मतलब उनका मानना है कि जो सरकार हमारी है जो अभी current सरकार है वो कई तरह डिजिटल banking experiments कर रही है उनकी वज़र से ऐसे लोग जो vulnerable है जो पूर है उन तक पौशा पैसा या income जो उनका अधिकार है वो आपका नहीं पौशता है देखिए यहां पर दो बड़ी चीज़े हैं पहला mg nareaga के अंदर जो भी labor काम करते हैं उनके काम का पैसा उने मिलता है generally पैसा उने मिलता है या तो cash के माधियम से या कई और तरीकों से एक तरीका और है जो तरीका prefer किया गया है और पिछले कुछ सालों में उसी तरीके से पैसे transfer किये जा रहे हैं वो तरीका है through the APBS यह की नाम दिया हुआ है यहाँ पर through the APBS APBS का मतलब होता है आधार payment based system उस आधार पर देने की बात यहाँ पर दोस्तों की गई है तो APBS system या ABPS system जो है that is आधार based payment system उस आधार पैसे देने की बात की गई है problem यहाँ पर दोस्तों यह आती है और बड़ी problem दोस्तों यह आती है कि ABBS अभी तक fully cover नहीं हुआ है सबसे पहले आओ जानो यह ABBS होता क्या है ABBS यह कैसा system होता है जिसमें आधार account आपका link करा के आपके account से directly आपके account में वो benefit को और transfer करते हैं सरकार को अगर subsidy transfer करनी है या इस case में सरकार को wages को labor wage को transfer करना है तो उससे directly उसे account यह ऐसे transfer कर सकते हैं लेकिन अगर आपका आधार card account से link नहीं हुआ है तो यह system वहां work नहीं करता है इसी वजह से आप number देख लिए यहाँ पर यह पांचवी बार है जब इस extension को दिया गया है और इस साल के end तक यह extension आपका रहेगा अभी तक बात करें तो 13.34 करोड ऐसे laborers हैं active laborers हैं out of 14.33 करोड जिन्होंने registration करा लिया है जो आधार को link कर चुके है बैक काउंट से और जो ABPS enabled है अब यहाँ पर word समझे का ध्यान से active workers active workers वो workers होचे हैं जिन्होंने पिछले 3 साल में मनरेगा के अंदर work किया है तो उनमें से सिर्फ 18.11% लोग हैं जो उस net से बाहर है जिनको अभी registration और अपने अधार कार्ट को link कराना है with the account इसका मतलब यह है कि 81.89% of the active workers जो है वो अब उनके पास ABPS का system है लेकिन इंडिया में जो eligible workers हैं मनरेगा में वो करीब 26 करोड है और उनमें से 41.1% ऐसे लोग अभी भी हैं जो eligible नहीं है for this particular mode तो दो यहां पर कहानिया एक active workers जहां पर काफी अच्छी growth है सिर्फ 18.11% लोग के पास ABPS enabled accounts नहीं है और दूसरे आपके 41.1% workers हैं जो active भी है इन active भी है टोटल workers हैं जिनके पास अभी ABPS enabled या eligibility उनके पास नहीं है उन्होंने आधार को अपने account से नहीं करा है या फिर ABPS enabled उनका हुआ है तो इसको लेकर भी काफी जादा बात चल रही है examination की बात करें तो obvious सी बात है चाहे आप UPSC दे रहे हो, PSC दे रहे हो, bank SSC दे रहे हो ये full form पे सवाल बनेगा इसका full form है आधार based payment system एक ऐसा system जो allow करता है enable करता है direct transfer into the account by linking the आधार card which is a 12 digit number to your bank account उसे असानी से पैसे आपके account में आ सकते हैं अब आते हैं अंतराश्ट्री खबरों पे दोस्तों एक बड़ी खबर है व्लादिमीर पूतीन G20 में नहीं आ रहे हैं इनफाक्ट यूक्रेइन कोई जो अधिश्योभी प्रेसेंट है वो भी नहीं आ रहे हैं कि जो दुनिया भर से बैकलाश मिला है चाइना को रिगार्डिंग इट्स रिसेंट स्टैंडर्ड मैप जो से जारी किया था वो एक रीजन हो सकता है इस पर्टिकलर चीज की वजह से प्रमबबन नंबर टू ब्रिक समिट के दोरान भी इंटरेक्शन हुआ था मोदी जी का विद जी जिन पिंग वहां पर भी बाते नहीं बनी थी इन फाक्ट बहुत ही जादा वो सुपरफिशल एक वारता थी तो वह एक रीजन हो सकता है कि वह इंडिया कमिस करें इन फाक्ट उनके जो विदेश मंतरी है सरगे लेवरव वो इंडिया आएंगे ना कि व्लादिमेर पुतिन अब इससे जी ट्वेंटी के यूनियन पर कितना असर पड़ेगा जी ट्वेंटी आज ब्लॉग कितना असर पड़ेगा वो तो समिट के दोरान समिट के बाद ही हम बता पाएंगे फिर ब्रिटेन की क्वीन कैमिला पाकर उन्होंने अन्वेल किया है पोट्रेट एक ब्रिटिश इंडियन स्पाई नूर इनायाथ खान का लंडन में वहां पर एक गैलरी है और दी रॉयल एयर फोस उस गैलरी में उन्होंने इन मादम का इन मैडम जो है इन फ्रीडम फाइटर है और जुन्होंने वर्लवा पार्टिस्पेट किया था सेकेंड वर्लवा में उनकी जो एक फोटो गैलरी में उनकी जो एक पोट्रेट है उसको अन्वेल किया है इसकी बात करेंगे फिर यूके के अंदर एक और खबर आ रही है वहां के डिफेंस सचिव ने रिजाइन किया दिफेंसेज विद्धी पॉलिटिक्स ओफ रिशी सुनाक उनकी जगा अब ग्रांड शाप्स जो हैं उन्हें यूके का नया डिफेंस सचिव डिफेंस मिनिस्टर कह सकते हैं को उनको बनाया गया है आए बात करते हैं पहले नूर इनायत खान जी की नूर इनायत खान मेंब थी ऑप दी रॉयल एयर फोस विमन ऑक्सिलरी एयर फोस की जमने रिक्रूट किया गया था अजस पैशल ऑपरेशन एग्जेकिटिव इन 42 और उसके बाद वो उन दो मेंबर्स में से एक हैं जो की जो विमन ऑक्सिलरी एयर फोस से बिलॉंग करती हैं जिन्हें जॉर्ज क्र ने थी यह, रहे जाता है और यह दिया जाता है और यह सबसे अधिक infra वालों को एक्स्ट्रीम डेंजर में जनों सेरां ंवे उन्हें को दे जाता हैं कहा जाता है कि यह जब जब इनको गिराफतार किया गया था और इनको एक concentration camp रखा गया था तो महीनों तक तो कई हफतों तक इन पर अत्याचार हुआ कई हफतों तक इनको torture किया गया लेकिन इन्हों ने एक word भी एक word भी नहीं निकाला against जो भी उनके पास information थी in fact इनके lips पर liberty जो word था वो था end में और इनको फिर shoot कर दिया गया और इसी bravery की वजह से इनको George Cross में तो अब इनका एक portrait जो है उसे लगाया गया है in the gallery अगर इनकी बात करें तो she was born as नूर उन निसा इनायत खान Moscow में 1914 में फिर इनके parents बहुच गए आपके England recruitment हुआ इनका special operations executive के तौर पर 42 में और इनके death हुआ उसके दोसाबात 44 वे और का code name था आपका Madeline जिसे आप एक little rich rich cake कहते हैं उसको Madeline का नाम दिया जाता है इनके बारे में interesting बात अगर हम Indian perspective से करें तो टीपू सुल्तान जो माईसूर के राजा थे उनकी direct descendant के तौर पर ये थी in fact अपने father के side से she was a direct descendant of टीपू सुल्तान और इनकी family लंडन move करी थी और फिर then to pal in 1920 तो उस relation की वज़र से भी इनन परस्पेक्टिव में ये important आपका हो जाता है फिर grand shapes जो है वो बने हैं night defense such a और बुद्भार को मतलब कल के दिन ये खोशना आपकी की गई और वो replace करेंगे long serving Ben Wallace की जिन्हों resign किया था due to differences due to political differences with Rishi Sunak. Shaps famous हैं और वो प्रख्यात हैं Ukraine को support करने में against Russia's invasion और वो भी एक factor play किया है इनकी न्यूकती में दोस्तों Rishi Sunak के उपर एक और उनके उपर acquisition लगा है कि उनकी जो wife के infosys में shares हैं उसको लेकर भी वहां की parliament में कई सवाल उठाया जा रहे है इन fact जो भारत और UK का जो एक treaty है त्रेट का उसमें भी सवाल उठाया गया है कैसे उनकी wife के shares होने की वज़र से जो की एक ठीक ठाक shareholder ने infosys में क्या उसका असर पढ़ सकता है तो उसको लेकर विशी सुनाग जो है अभी आपका news में बने होने हैं अब आते हैं science and technology पे दोस्तों चंद्रियान 3 जैसे मैंने पहले कहा of the moon और यह जो आपका चंद्रियान 3 यह जो आपका instrument है इसका दोस्तों जो नाम है that is that is APXS that is alpha particle x-ray spectroscope यह इसका नाम है और इसने भी confirm किया इससे कुछ दिन पहले in fact 28 अगस्त को lips ने that is a laser induced breakdown spectroscopy उसने भी दोस्तों है confirm किया the presence of sulfur in the region और अब second से यह reconfirm हो चुका है कि वहाँ पर sulfur तो presence है अगर आप तयारी कर रहे हो या आप एक आम आदमी की तरह आप जानना चाहते हो कि sir कितने experiments हो रहे हैं तो मैंने एक list बनाई है आपके लिए पर उससे पहले जरा मैं आपको वीडियो दिखा दो ताकि यह वीडियो आप देख सके अगर अगर यह वीडियो यहाँ पर है basically इस वीडियो का main मकसद हमारा यह है आपको दिखाने का कि APXS ने कैसे work किया है तो अगर हम बात करें तो अगर हम बात करें तो let's suppose यह आपका एक horizon है जो की आपका उस lander का है और APXS ने कुछ यहाँ पर दोस्तों जो है वो ट्राक किया है sulfur का existence उसी वज़र से यह एक graphic यह image जो है वो आपके लिए important दोस्तों जो है वो फोजाती है मुद्दे की बात दोस्तों यहाँ पर मेरे बताने की यह है आपको कि APXS ने confirm किया है फिर से कि वहाँ पर sulfur के content पाए गए है APXS को develop किया है आपके physical research laboratory ने जो की आमदाबाद में दोस्तों आपका बनाय डिजाइन किया गया है और उसकी वज़र से यह अब यहाँ पर sulfur को track कर पाया है जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि यह जाना ज़रूरी है in fact it is very imperative for everyone to know कि कौन-कौन से experiments हो रहे हैं कौन-कौन से वहाँ पर device गए है तो यह device गए है मैंने एक आपको एक image बताई थी उस image में चीजें बताई थी लेकिन अब मैंने उसके लिए table तयार किया है पहला है आपका ilsa instrument for lunar seismic activity seismometer है जो कि वहां का जो vibrations है उस surface के उसको टेस्ट करेगा और इसको बनाया है लियोस ने laboratory for electro-optic systems फिर रंभा LP है radar for moon bound experiments यह एक लांग्यूर प्रोब है जो की बनाया है space physics laboratory ने फिर chase से सबसे पहले इसका ही आपका न्यूज आया था चंद्रयान 3 surface thermophysical experiment जिसने temperature चेक किया surface का यह thermal probe है इसको बनाया है आपके विक्रम साराफाई space center में वहां पर इसको बनाया गया है फिर LRA है laser laser retroflector array जो की एक retroflector है NASA ने से बनाया है फिर APX से आज की बात करें एक से स्पेक्ट्रोमीटर है इसे PRL ने बनाया है फिर lips है इसकी बात हमने आज ही की है यह एक laser based स्पेक्ट्रोमीटर लियॉस ने इसको बनाया है और फिर है आपका शेप जो की अगर compare करें चंद्रयान 3 चंद्रयान 2 को तो शेप experiment यह शेप जो device है यह चंद्रयान 3 में तो आपको इसका PDF चाहिए इमेज चाहिए तो मैं आपको end बता दूंगा हमारे WhatsApp पे जूड़ सकते हैं या Telegram पे जूड़ कर इस particular image को महां से डाउनलोड कर सकते हैं फिर आते हैं defense पे दोस्तों एक हमारे Indian Navy की एक मुहीम है जिसका नाम है सागर परिक्रमा 4 वह अब आपका comments होन स्टेट्स में खास तौर पे कोस्टर यूटी में खास तौर पे आपकी होती है और इसका एक route होता है पहले decided जिस route पर यह fisher folk, fish farmers और जो concerned stakeholders हैं उनके साथ कदम से कदम मिला कर उनको solidarity provide करती है इसका main focus होता है balance create करना between utilization of marine fishery resources for food security of the nation and livelihood of coastal fisher communities and protection of the मह ecosystem basically यह एक initiative है इंडिया जो fisher community है जो मचवारें उनके साथ उनको सहयोग करना marine ecosystem को support करना और जो livelihoods हैं उस area के लोग की उनको भी support करना उसको लेकर यह एक मुहीम आपकी चलती रहती है इस बार यह मुहीम आपकी गोवा के coast पर शुरू होने वाली है ठीक है तो वो परिक्रमा आपका बहुत जल स्ट होने वाला है अब आते हैं banking finance पे भारत का जो physical deficit अब तक है that is 6.06 trillion rupees जो की April July के समय देखा गया है अब सवाल बनता है sir यह fiscal deficit होता क्या है माल लेते हैं यह भारत है ठीक है और भारत के पास income कम है और खर्चे जो है वो आपके जादा है यहां लिखा हुआ है spend यहां लिखा हुआ है income इसका मतलब है कि वो अपने देश के अंदर infrastructure पर खर्चे कम कर पाएगा और अगर हम इंडिया को infrastructure better करना है because इंडिया का एक target है कि इंडिया को 2025 में बनना है एक 5 trillion dollar economy जो कि हम बन सकते हैं तो जाहिर से बात है इंडिया को पैसे फिर या तो बोरो करने पड़ेंगे या बाहर से इंवेस्ट कराने पड़ेंगे तो लेट सपोस्थ दूसरे देश ने या दूसरे एक overseas organization ने पैसे लेंड किये government को और इस वजह से जो total एक difference आता है including the borrowings including the non-capital borrowings जो की आपका किसी scheme के अंदर की जाती है या फिर किसी repayment को repay करने की जाती है या फिर किसी और कामल की जाती है तो जो एक difference है of the total expenditure which is greater than the income including the borrowings excluding the non-capital receipts उसे हम fiscal deficit कहते हैं आसान भाशे में कहूं तो एक देश के पास एक वित्तिय वर्ष में या एक समय में कितना वित्तिय बोज है कितना ऐसा पैसा है जो से repay करना है या वो overdue है for repayment उस total पैसे को उस difference को between the excessive expenditure and the deficit income उस difference को हम कहते है fiscal deficit यहाँ पर दोस्तों याद रखे का fiscal word हमेश with the government जब हम government revenue की बात करेंगे तो हम fiscal की बात करेंगे तो जब सरकार का revenue जब सरकार की कमाई कम होती है with the expenditure और expenditure के लिए जब हम पैसे borrow करते हैं पैसे bahar से manyगाते हैं पैसे बahar से transfer होते हैं जिसे हमें repay करना होता है तो जो total financial burden है किसी देश का उसे कहा जाता है fiscal deficit कई देश औ उन्हें सस्ते दरों पर या 0% interest rates पर loan मिल सके from World Bank, from IMF ताकि उस पैसे का इस्तमाल वो कर सके ना कि अपने पैसे का हाला कि pandemic के दौरान ये deficit काफी बढ़ चुका था 9% को cross कर दिया था और अब हमें इसको ले दे के 4.5% of the total GDP के आसपास लेकर आने वाले सालों में, in fact आने वाले कुछ सालों में लेकर आना है, तो इसी वजह से ये deficit को control करना अब जरूरी हो चुका है, अगर आपको formula पढ़ना है total expenditure minus total receipts excluding the borrowings, अब यहाँ पर borrowings में हम सिर्फ जो non capital borrowings हैं जो पूंजी बनाने में इस्तेमाल नहीं की गई हैं, उनके लिए करेंगे because देखो कई बार क्या होता है, कि हमने पैसे लिए उस पैसे को निवेश किया, उस समय profit हुआ, और कई बार हमने पैसे लिए ताकि कहीं पर खर्चा कर पाएं, तो जितने खर्चे होंगे, ठीक है, उनको हम यहाँ पर आट करेंगे, जो पैसे लिए गए हैं for investments, उनको हम यहाँ पर आट नहीं करेंगे, एक और formula बनेगा, revenue expenditure plus capital expenditure minus revenue receipts plus capital receipts excluding the non capital debt receipts और borrowings यह रहेगा आपका एक fiscal deficit, तो वो आप कितना रहा है, 6.06 trillion rupees in April-July, मैं confirm कह सकता हूँ, यह खबर पढ़ने का आपका interest कम इसलिए हो गया होगा, because दूसरी खबर जादा interesting है, हाला कि इस खबर के examination में आने के chances कम हैं, लेकिन जब आप अपने answers को लिखे होगे, अगर मैं बात करूँ, में में, specifically जो written paper होता है, SBI में या फिर अगर अगर अप OPSC की बात करें, किसी exam का आते हैं, जहां पर आपको subject लिखना होता है, तो इसका एक influence वहाँ पर हो सकता है, तो एक संगठन है, investigative journalist का जिसका नाम है OCCRP, उसने यह आरोप लगाया है, उसने अडानी में लगाया गया है, millions of dollars funds, जिससे की जो एक market value है, जो market capital है, अडानी stocks का, वो जादा हो चुका है, तो वो आरोप लगाया है, कि वो funds, in fact, किसी आम shareholder के नहीं है, बलकि वो अडानी family से, या अडानी associates से ही, उनका दोस्तों संबन है, इसकी बात, यहां पर सबसे पहल consulting project और OCCRP, अगर हम इसकी बात करें, तो report में alleged किया गया है, कि Gotham Adani's family of investing millions of dollars in its own company, खुदी के पैसे, खुदी कंपनी में, आप कि उनके लगाया है, जिसका मतलब opaque होता है, वो पैसे market के नहीं है, बलकि उनके खुद के है, इनमें दो associates के नाम आए है, जिन्होंने millions of dollars पैसे पहले हैं, चांग, चुंग, लिंग, और दूसरे नासर, अली, शबान, आली, इनके नाम यहाँ पर आए हैं, अब सवाल बनता है, OCCRP होता क्या है, OCRP एक organization है, जिसे form किया गया था, विट 24 non-profit investigative centers ने, 2006 में से found किया था, journalist Drew Sullivan और Paul Radu ने, और अभी इसके जो current head है, उनका ना लिस्ट का होगा, जो की अपनी stories को निर्भीक तरीके से, without any fear, वो उसे publish कर पाएंगे, और खास तोर पे इसकी पकड़ रहेगी, organized crime पे और corruption पर, ऐसा नहीं है कि पहली बार, अडानी stock से सथ ऐसा हुआ है, अडानी enterprise से ऐसा आरूप लगें, इसे पहले हिंडिनबर्ग, संस् investigation थी, उनका जो एक भांडा खोड़ हुआ था, उसको करने में इसका भी बहुत बार होता, in fact, इसे नोबेल प्राइस के लिए नॉमिनेट किया गया है, और साती साथ इसे 2017 का पुलिजर प्राइस भी for the journalism इसको दिया गया था, एक और यहां पर twist है, एक और यहां पर एक angle है जो की एक billionaire है, यूएस के, और इनका keen interest है पूरे मामले, because इन्होंने कुछ महीनों पहले, एक करीब साल पहले, इन्होंने अडानी स्टॉक्स को लेकर भी टिपड़ी की थी, कि वो एक पूरा sham है, और उसी उनकी ही company जो है, open society foundation, वो company इस particular agency को, इस organization को support भी करती है, वो इसके perspective क्या निकाले, सही गलत, लेकिन खबर आपके सामने मैंने पेश कर दी है, तो OCCRP जो है, उसने ये काम यहाँ पर दोस्तों किया है, तमिलाडू की बात करें, तो उसने दोस्तों एक panel बनाया है, जो की, अच्छा, एक खबर यहाँ पर और मिस हो गए, एक खबर और दोस्ते हैं, चेंज हो रही है, तो उसका असर इंडिया के industries पर, एंडिया के economy पर पढ़ता है, इंडिया में ऐसी आठ sectors है, petroleum refinery production, electricity, steel production, coal, crude oil, natural gas production, cement or fertilizer production, इन 8 sectors का हम quarterly basis पर, मतली basis पर review करते हैं और अभी numbers आपके आएं, तो जो कमा index है, of co industries का, वो increase किया है by 8% in July 2023, अगर हम compare करें इ जुलाइ ऑफ 2022 तो वहां पर हमने एक 8% का ग्रोथ जो की गुड़ ग्रोथ है वो हमने इन को एक को सेक्टर में आपका देखा है जिसका मतलब है कि इन इंडस्ट्री के लिए अच्छी ख़बर है और इन वाइसल सेक्टर में हम फिलहार ओवर और अन आवरिज ग्रो कर रहे है आते हैं फिर नेक्स ख़बर पर दोस्ता बात करते हैं स्टेट की स्टेट में हमारे पास तीन ख़बर हैं पहली खबर है तमिलनाडू से भारत के पूर्व चीफ एकनॉमिक अडवाइजर जो की एकनॉमिक सर्वे को ड्राफ्ट करने में जिनका रोल सबसे आधिक रहता है जिनके ही ऑफिस से वो ड्राफ्ट होता है जिसको पेश करते हैं करती हैं फिनांस मिनिस्टर तो फॉर्मर चीफ एकनॉमिक अडवाइजर अरविंद सुब्रमन्यन मन्यन जो है वो अब IGST को स्टडी करने की जो एक पैनल बना है जो एक कमिटी बनी है उसको उसमें मेंबर ह उसको लीट करेंगे तमिलाडू में IGST का मतलब होता है integrated goods and services tax basically जितना भी आपका interstate movement होता है goods and services का उसका taxation के इन सरकार लेती है और फिर states को पैसे उसका share states को देती है because उस state से वो source हुआ है तो उस पूरे मामले को लेकर कि इस पे compensation कितना होना चाहिए इसका sharing कितना होना चाहि government ने मिश्टर अर्विन सुब्रमन्यन को इस पानल का head आपका बनाया कि वो decide करने के लिए कितना compensation मिलना चाहिए और कितना उसका sharing हो सकता है with the central government फिर भारत के civil aviation minister श्री जोतिर राधित्य सिंधिया उन्होंने इनागरेट किया है उतकला या उतकेला एयरपोर्ट और उसी ए जीशा का आपका पाच्वा एयरपोर्ट है चार कौन से हैं आई जरा उसको इपर देख लेते हैं तो यह आपके सामने दोस्तों हैं यह पहले चार थे एक तो है आपका बहुत ही पॉपुलर बीजू पतनायक इंटनाशल एयरपोर्ट भुवनेश्वर में नवीर पतनायक स जहां पर उडान का फुल फॉर्म है उडे देश का आमनागरिक यह एक रीजिनल कनेक्टिविटी स्कीम है जिसका मीन मकसद होता है अलाव करना एनेबल करना आम आदमी को ट्राबल करने के लिए इसका अनिशल मकसद था आगे चलकर इसका मकसद हुआ कैसे हैं पूरे इंड आप तो इस को बी इसमें मौका दिया गया है तो इस रूट पर इंडिया वन जो कि एक लो कॉस्ट क्यारियर ऐे करांफर क्यारियर है वह इस रूट पर अपने फ्राइट को चलाएगी वह उसको ये टेंडर जो है वह दोस्तों दिए पिर अस्व इसका नाम है चोकुवा- इसको असम के अंदर magic rice भी कहा जाता है और उसको अभी हाली में GI tag दिया गया मैं आपको कल बताया था जमू कश्मीर के दो food items है और अब असम का भी जो magic rice है इसको भी GI tag दिया गया है कल एक सवाल आया था sir GI tag होता क्या है चाहे कोई item हो कोई product हो it could be handicraft, it could be an art item, it could be a food item, it could be a cultural item अगर उस area के वो popular है उसका वह significance है तो उस वो area या वो city या वो location उस particular item को secure कर सकता है secure का मतलब उस particular item की marketing करना उस particular item पर अपना अधिकार जताना वो वो कर सकता है import इसलिए है because अगर हम domestically बात करें तो रोसगुला को लेकर issue रहते हैं जैसे की आपका West Bengal और उडिसा में रहता है वैसे ही rice को लेकर भी रहता है दुनिया भर में इंडिया की बात करें या पाकिस्तान की बात करें तो उसका GI tank मिलना जरूरी हो जाता है है ना अभी कुछ महीने पहले kangra चाय को European Commission ने युरोप ने दिया था GI tag वहां के लिए तो वह एक बड़ी प्रतिष्ठा की बात थी कि में जो उसकी selling होगी उस खास kangra चाय की उसे हिमाज प्रदेश के कांगरा कॉर्परेशन है वही करेगा उसकी मार्केटिंग तो इसलिए यह GI tag import हो जाता है दस साल तक एक tag रहता है और फिर आपको इस tag पो फिर से apply आपको करना होता है अगर हम असम की बात करें तो यह आपके 9 items हैं जिनके ओरड़ी जिनको GI tag असम में मिल चुका है असम लोगो मुगा सिल्क असम कर्भी अंगलोंग जिंजर तेजपूर लीची जोहा राइस, बोका चाउल, काजी नेमू, चोकुवा राइस और गमोसा यह नाम यहाँ पर दोस्तों अलड़ी हमने दे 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 हैं सिमिलरली कल हमने बताया था आपको यह और इस साल हुए हैं, यह डिसकास हम कर चुके हैं, जिसमें माक्सिमम तमिलाडू 58 GI tax है, सेकेंड नमर पे आपका उत्तरपदेश आता है अब बात करते हैं, अग्रीमंट की MOUs की, जिनने हम कहते हैं, मेमरांडव और अंडेटेकी, डिपार्टमेंट अफ एक सर्विसमें, ऐसे लोग जो सर्विस में थे, सर्विसेज में थे, जो अब रिटार हो चुके हैं, जिनने हम वेटरेंस कहते हैं, तो उनको इम्प्लॉ और इस दिन, इसके बारे में, और इस दिन, इनफार्ट मोदी जी ने ट्विटर पे भी लिखा कि आपको एक सेंटेस लिखी है संस्कृत में, सिमिलरली सेप्टेंबर, एक सेप्टेंबर साथ तक आपका राष्टे निट्रिशन वीक चिला जाएगा, ताकि खास तोर पे ब करते रहें, बाकी यह मने कर बताया था आपको, पिछले कुछ दिनों के इंपॉर्टेंबर महीने में, एक ऐसी इंट्रेस्ट सब्वेंशन स्कीम लाने वाला है, अर्बन पूर के लिए, अर्बन क्लास के लिए, ताकि उन्हें जो भी वो लोन लेते हैं, अपने घर बनाने के लिए, उस पर उन्हें इंट्रेस्ट में छूट मिले, यहाँ पर जो वर्ड है आपका, that is, सब्वेंशन, सब्वेंशन का मतलब होता है, कितना छूट हम कर सकते, for example, पूरा वर्ड का मतलब होता है, कि अगर 7% इंट्रेस्ट रेट है, तो सरकार, let's suppose, 2% खुद पे करेग for the housing loan, यह जनकारी दी है, भारत के housing urban affairs minister हर्दिशिंग पूरीन, उन्हें कहा है, कि we are flashing out the details of the scheme, और फिर public करेंगे, और यह ready हो चुकी है, और इसे हमने now September में करना है, अब आपके एक सवाल आएगा, कि sir, already एक scheme है, जिसका नाम है, प्रधान, मंत्री, आवास, योजना, credit link, subsidy scheme, ठीक है, जो आपकी खतम हो चुकी है, दूसरी scheme है, आपकी प्रधान, मत्री, आवास, योजना, अर्बन, जो भी आपके सब्धान, 2014 में खतम हो जाएगी, जिसे extension दिया गया था, ठीक है, और इसके अंदर, जो houses थे, उन्हें इस साल, मार्ज गतिस तक खतम करने की planning भी थी, अपिसाल, लेकिन अब उसको 24 से extension किया गया है, लेकिन हमें योजना चाहिए होगी, एक consistent basis पे, जो subvention प्रोवाइड कर सेगे, उसको लेकर इस योजना को launch सरकार, जो है, वो करने वाली है, पासमें आपको, क्योंकि और ये दो schemes, एक खतम हो चुकी है, और ये खतम ह रसेंटाइम, जो डसल डॉफ में एक chess entrepreneur है, एक chess aficionado है, chess के प्रेमी है, in fact, वो chess player भी थे, उन्होंने ही एक tournament कराया था, the World Rapid Team Championship, उनकी ही team ने इस championship को आपका जीता है, second number पर रही freedom team, और third number पर रही MgD1, इंट्रेस्टिंग बात ही है, कि जो WR team है, उसमें इंडिया के number one chess player, प्रगननन्दा भी आपके मौझूद थे, जिन्होंने अभी ये fame में आए थे, क्योंकि इन्होंने, he became the second Indian after Vishwanathan Anand, since 2002, to play in the finals of the World Championship, जहां पर, unfortunately, Magnus Carlson से हार गे, लेकिन, he put up a valiant fight, तो वो भी इस team के, आपका दोस्तों जीत लिया है, फिर, मश्रूर सिंगर, मैथली ठाकुर, awareness फिलाएंगी, देज भर में, for climate change, through her songs, इसके लिए, इनके साथ, इनको बनाया है, अपना ambassador, अपने early warning for all campaign का, National Institute of Disaster Management में, और उनने कहा है, कि ये देज के अलग-अलग parts में जाकर, climate change को लेकर, जो ह है, वो awareness फिलाएंगी, करीब 18 भाशाओं में, इन्होंने गाने गाएंगे हैं, और काफी छोटी अमर में, काफी popular singer हैं, YouTube पे थी, अब देज दुनिया में popular हैं, और अब ये इस early warning for all campaign की, इन्हें brand ambassador के तोर पे बनाया गया, इनका नाम है, आपका मैथली ठाकुर, फिर आते के former chief justice of India, N.V. Ramanna साहब, इन्हें upon किया गया है as a member of the international mediation panel of the Singapore Mediation Center, Singapore में mediation center है, जो कि of course Singapore में, वहां प्रमादी members बनाया गया है इनको, यहां पर important word है आपका mediation, mediation क्या होता है, madhasta, किसी मसले को, किसी अगर कुछ, कुछ ऐसा कांड हुआ है, कुछ ऐसा issue हुआ, उसको resolve करना तो उसके लिए, सिंगापोर सेंटर के लिए इन्हें बनाया गया उसका member, इसका purpose है mediation करना, international commercial disputes resolve करना, यह उन्हें बनाया गया during the Singapore Convention Week, जो की annual convention है, जिससे organized किया Singapore Ministry of Law ने, और United Nations Commission on National Trade Law, UN, CITRAL ने, उन्होंने मिलकर यह convention किया रहा है, जहां पर इनकी न्यूपती जो है, व हाथ के former मुख नहाधीश सुप्रीम कोर्ट के रह चुके हैं, फिर आते हैं important organizations पे, दोस्तों भारत के जो union power NRE minister है, आरके सिंग, जो आरा, बिहार से लोकसवा MP हैं, वो पहुचे थे किगाली, जो की रवांडा का आपका capital है, वहां पर पहुचे थे, और वहां पर उन्होंन demonstration projects, एक रहेगा उगांडा में, एक Komoros में और एक माली में, और यह ISA का वहां पर यह आपका एक meeting था, it was the fifth ISA regional meeting of Africa, और वहां पर होने इसको inaugurate किया है, अगर हम ISA की बात करें, इंडिया का एक बहुत ही, इंडिया इंसमें लीडर रहा है, इंडिया ने इसको pitch किया था, प 309-2015 को Paris Summit में इसे launch किया गया था, और as per latest update, 116 ratified members है, जिसमें later ratification हुआ है आपका Congo का, और अजे मातुर सहाब जो है, वो इस समय इसके डिरेक्टर जनरल के तौर पे काम करते हैं, in fact, इसका president इंडिया है, और इसका co-president आपका जो है, वो फ्रांस है, यह दोनों के देशों Moroni Frank and Malika Bamako, West African CFA Frank, Kampala आपको याद होगा, declaration हुआ है अभी, है न, जिसमें 48 countries ने collaborate किया है for climate action, तो उस बज़े से Kampala भी अपने आप important हो जाता है, ठीक है, अब आते है मारे आज की आखरी बड़ी ख़बर पे, आखरी स्टार्टिक जीके पार्ट है हमारा, दोस्तों, अभी The Hindu में एक ख़बर चपी थी, और ख़बर चपी थी regarding the red sand boa, जिसे इंडिया में का जाता है, the Indian sand boa, इसकी जो population है, इस साप की उसमें कमी आई है, और ये खास तोर पे, इसको लेकर focus में कमी आई है, कैसे इस सापों को हम conserve कर सकें, पहले एक ख़बर पे जाते हैं, तो खबर इंडिया, जो W CSI है, उसने point out किया है, कि इंडिया में, कि इंडिया में ऐसे 172, कितने? ऐसे 172 आपके incidents हुए हैं, जिनमें ये पाया गया है, कि वहाँ पर red sand boa जो है, उनको वहाँ पर मारा गया है, इस report को compile किया गया है, under the illegal trade of red sand boa ने, उन्होंने इसको जो है, आपका दोस्तों जो है, वो compile किया है, और इसी वजह से ये report अपने आप में important हो जाती है, ठीक है, तो according to these documents, under the illegal trade of red sand boa इंडिया, 2016-21 में, उस report के हसाब से देखा गया है, कि इंडिया में इनके जो cases है, इनके death के cases, इनके hunting cases, वो आपके सबसे ज़्यादा दोस्तों यहाँ पर आपके पाए गया है, इसी को देखते हुए, यह काम यहाँ पर आपका इस्तमाल दोस्तों किया गया है, ठीक है जी? पॉपलेशन कम हुई है, इसके cases हुए है, इसके hunting के, इसी लिए इन्यूज में है, इसके feature बाग का है, तो रेडिश ब्राउन कलर है, इसका एक thick set है, इसने का, इसका total average length 75 cm का होता है, और it is the largest of the sand boa snakes, यह जैरिला नहीं होता है, ठीक है, अगर आपको यह डसेगा, तो आपक स्टेटा होते हैं snake, लेकिन वो जो अंडा होता है, वोड़ी के अंदर ही फट जाता है, वहीं से वो snake निकलता है, वास समझ रहे हैं, तो यह X बाहर नहीं आते हैं, X अंदर ही बनते हैं, X अंदर ही फट कर, फिर वहां से जो baby snake है, वो निकलता है, और nocturnal है, रात के प्रा हो सकते हैं, तो इसलिए यह आपका news में है, अब आते हैं माले homework पे, question number one पे दोस्ते हैं, which country has passed a bill which criminalizes the citizens traveling abroad to pursue surrogacy arrangements, India has signed MOU with which company, mutual cooperation in the realm of artificial intelligence, which country conducted the Han-Kuang military exercise, India ने हाली में MOU sign किया कौन से देश के साथ तो कोलाबरेट on the sharing of India stack, और Africa, Russia Africa Summit अभी हाली में कहां पर हुआ था, इसके answer दीजिए हमें comment section में, बाकी इसका PDF और latest updates अगर आप मेरे WhatsApp पे आएंगे तो आपको मान चलेगा, वहाँ पर हम कितना discussion करते हैं, और कितने ज़्यादा updates आपको regular basis पे मिलती है, burning issues के, वो यहां मिल जाएगा, साथी साथ current face के अ Do not forget to subscribe to channel and do not forget to join at least this group or this one, ताकि वहाँ पर मैं आपके साथ PDF शेयर कर सकूँ और अलग लग क्विजस को भी वहाँ पर हम आपके साथ कर सके, thank you so much everyone and bye bye and thank you so much guys, bye bye.